दोस्तों स्वागत है आपका the vision UPPSC channel में। मेरा नाम है श्याम चहल। दोस्तों 2014 से लेकर 2017 तक की सरकारी योजनाओं का जो PART- 1 था वो हम कर चुके हैं। आज हम PART- 2 करेंगे इसका। दोस्तों पहली योजना है ग्रामीण विकास से संबंधित हैं। दोस्तों पहली योजना है सांसद आदर्श ग्राम योजना। इस योजना की शुरुआत 11 अक्टूबर 2014 को ही और ग्रामीण विकास मंत्रालय इस योजना को चला रहा है। गांव के विकास के जो क्षेत्र हैं, कृषि, स्वास्थ्य, साफ सफाई, आजीविका, पर्यावरण और शिक्षा, लोगों को जागरूक बनाना, नैतिक मूल्यों का विकास करना और डिजिटलाइजेशन करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। भारत जिसमें मैदान में गांव का जो चुनाव होता है वो 3000 से 5000 के बीच है और पहाड़ी क्षेत्रों में इसका जो चुनाव होगा वो 1000 से 3000 की आबादी वाले गांव को लिया जाएगा। दोस्तों अगली योजना है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। दोस्तों राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना एक चलती थी, अब इस दीनदयाल उपाध्याय में राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना को जो है मर्ज कर दिया गया है। 25 जुलाई 2015 को पटना से इस योजना की शुरुआत हुई। सभी गांवों तक बिजली पहुंचे, किसानों तक समय पर और सस्ती बिजली सिंचाई के लिए पहुंचे, ये इस योजना का मुख्य ध्येय है। दोस्तों अगली जो योजना है श्यामा प्रसाद मुखर्जी रुर्बन मिशन। ग्रामीण क्षेत्र को आर्थिक एवं सामाजिक और भौतिक दृष्टि से समग्र बनाना है। इस योजना को पूरा योजना का स्थान दिया गया है। पूरा योजना 2004 में आई थी और पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने इसकी अवधारणा दी थी। ट्रिपल पी मॉडल पर इस योजना को लागू किया जा रहा है। देखिए पूरा में क्या था कि शहरों में जो सुविधाएं होती हैं उन्हीं सुविधाओं को गांव तक पहुंचाना, जिससे गांव से शहरों की तरफ पलायन की जो स्थिति है वो कम हो सके। लोगों को जो सुविधाएं शहरों में मिलती थी वही सुविधाएं गांव में प्राप्त हो जाएं, इसके लिए श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरल मिशन अब चलाया जा रहा है। दोस्तों अगली जो योजना है उन्नत भारत अभियान। ध्यान दीजिए इस योजना को मानव संसाधन विकास मंत्रालय चला रहा है। देश के एनआईटी एंड एनआई देश के आईआईटीज एंड एनआईटीज के सहयोग से इस योजना में ग्रामीण विकास को बढ़ावा दिया जा रहा है। सभी आईआईटीज अपने पास के 10-10 गांवों को चुनेंगे और उसमें पेयजल, ऊर्जा, उद्योग, साफ सफाई संबंधी सुविधाओं को देंगे। देखिए इसमें है क्या, गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो फंडिंग होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो आई कुछ आईआईटीज़ को उसमें लगाया गया है और सबसे बड़ी दिल्ली आईआईटी जो है वो मॉनिटरिंग कर रही है पूरे देश में इस योजना को। उसमें आईआईटीज़ के द्वारा ये देखा जाएगा कि भाई कितना पैसा हम लोग गांव में लगाएं जिससे लोगों को एक अच्छी सुविधा हम लोग दे सकें। अभी जो पैसा जाता है ज़्यादा पैसा जाता है, लेकिन उसका जो रिजल्ट है इतना नहीं मिल पा रहा है। इसके लिए कोशिश की जा रही है कि आईआईटी उसमें रिसर्च डेवलपमेंट के द्वारा देखें वहाँ की रियली कितना पैसा जो ज़रूरी होता है गांव में विकास करने के लिए और उसमें पेयजल, ऊर्जा और उद्योग और सफाई, साफ सफाई रह सके, एक ऐसा मॉडल वो लोग पेश करें। दोस्तों अगली जो योजना है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। देखिए ग्रामीण इसके पीछे क्यों लगा है, इससे पहले एक योजना चलती थी indira awass yojna, उन्नीस सौ पिचासी में ये योजना आई थी। इसका नाम सितंबर 2016 में बदल कर अब प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया है। indira awass yojna जो है वो ग्राम गांव से संबंधित होती है और राजीव गांधी और जो नेहरू योजना चलती है, जवाहरलाल नेहरू योजना, वो शहरों से संबंधित होती है। 20 नवंबर 2016 को आगरा से इस योजना की शुरुआत हुई। गांव में इस योजना में सभी गांव ग्रामीण परिवारों को 2022 तक आवास उपलब्ध कराना है। प्रत्येक इकाई को डेढ़ लाख रुपए दिया जाएगा, साथ में सत्तर हजार रुपये का कर्ज का प्रावधान भी है। और एक ही घर के छत के नीचे जो चार पांच योजना है उनका लाभ जैसे दिया जाएगा। बिजली कनेक्शन आपको फ्री मिलेगा, रसोई घर, स्नान घर, शौचालय, एलपीजी कनेक्शन आपको इसके साथ दिया जाएगा। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू आपको पेमेंट किया जाएगा। दोस्तों अगली जो योजना है वो अल्पसंख्यक समुदाय से संबंधित है। दोस्तों अल्पसंख्यक समुदाय से संबंधित योजना में पहली योजना है मानस योजना। 29 मार्च 2016 को इस योजना की शुरुआत हुई। इसमें लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा ताकि वे अपना स्वयं रोजगार शुरू कर सकें। ustaad योजना जो है हस्तकला से हस्तकला को बढ़ावा देने और कौशल विकास से संबंधित योजना है। बनारस से इसकी शुरुआत हुई थी 14 मई 2015 को। अगली योजना है नई मंजिल योजना। गरीब अल्पसंख्यक युवाओं को रचनात्मक तौर पर नियोजित करना और उन्हें सतत लाभकारी रोजगार के अवसर प्राप्त करना इस योजना का मुख्य लक्ष्य है। 8 अगस्त 2015 को पटना से इस योजना की शुरुआत की गई थी। दोस्तों अगली योजनाएं पर्यावरण और स्वास्थ्य से संबंधित हैं। दोस्तों इन योजना में पहली योजना है राष्ट्रीय आयुष मिशन। 15 सितंबर 2014 को राष्ट्रीय आयुष मिशन की शुरुआत हुई। आयुष मिशन की फुल फॉर्म मैं आपको बता दे रहा हूँ। ए से आयुर्वेदा, वाई से योगा एंड नेचुरोपैथी, यू से यूनानी, एस से सिद्धा और एच से होम्योपैथी। इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो चिकित्सा के इन विभिन्न क्षेत्रों को भारत सरकार एक बजट अब देगी, जिससे लोगों को इन चिकित्सा के बारे में जानकारी भी हो और वह इनका लाभ उठा सके।
दोस्तों, अगली योजना है नमामि गंगे अभियान। 13 मई 2015 को इस योजना की शुरुआत हुई। नमामि गंगे अभियान के लिए भारत और जर्मनी के बीच समझौता हुआ है। राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण 2009 में बना था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा, आपको ध्यान रखना है, डेट 2009 में ये बना था। ये प्राधिकरण जो है गंगा नदी के का जो वित्त पोषण होता है, योजना, क्रियान्वयन, निगरानी और समन्वय, सब कुछ यही देखता है। और नमामि गंगे प्रोजेक्ट को जल संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत चलाया जा रहा है। दोस्तों, अगली योजना शहरी विकास से संबंधित है। दोस्तों, इसमें सबसे पहली योजना जो आती है वो hriday YOJANA है और आपको ध्यान रखना है कि इस योजना को मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट यानी शहरी विकास मंत्रालय इस योजना को चला रहा है। बारह शहरों में योजना है अमृतसर, बनारस, गया, पुरी, अजमेर, मथुरा, द्वारका, बादामी, वेलांकनी, कांचीपुरम, वारंगल और अमरावती। उत्तर प्रदेश से दो हैं, बनारस और मथुरा। 14 जुलाई 2015 को अमृतसर से योजना शुरू हुई। देश की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करना, उसको पुनर्जीवित करना इस योजना का मुख्य ध्येय है। अगली योजना है sabke liye awas yojana। इस योजना को प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना भी कहा जाता है। इसमें टारगेट रखा गया है कि 2022 तक सभी को घर देना है। इस योजना को चार चरण में पूरा किया जाएगा और कमजोर वर्गों को 6.50 परसेंट से ब्याज भी भारत सरकार देगी। दोस्तों, अगली जो योजना है अमृत योजना। 25 जून 2015 को इस योजना की शुरुआत हुई। इस योजना का जो पूरा नाम है वो है अटल नवीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन यानी कि अमृत। इसका उद्देश्य है जलापूर्ति, सीवरेज सुविधाएं और प्रबंधन, बाढ़ को कम करने के लिए वर्षा जल के निकास की सही सुविधा, पैदल मार्ग, मोटर, गैर मोटरीकृत और सार्वजनिक परिवहन सुविधाएं, बच्चों के लिए खेलने के पार्क और लोगों के घूमने के लिए हरित स्थल, ये सारी जो सुविधाएं हैं वो एक शहर में हो, इसके लिए अटल नवीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन यानी कि amrut yojana को चलाया जा रहा है। दोस्तों, अगली जो योजना है गंगा स्मार्ट सिटी योजना। दस शहरों में इस योजना को चलाया जा रहा है, जिसमें उत्तर प्रदेश से पाँच हैं, मथुरा, बनारस, कानपुर, इलाहाबाद और लखनऊ। देखिए, लखनऊ भी गंगा नहीं जाती हैं और मथुरा भी गंगा नहीं जाती हैं। इसका आइडिया ये न लगाएं कि गंगा स्मार्ट सिटी में ये दोनों शहर नहीं होंगे। ये पांच शहर गंगा स्मार्ट सिटी योजना में हैं, आप इनको ध्यान देना है। बाकी में हरिद्वार और ऋषिकेश उत्तराखंड में, साहिबगंज ये झारखंड में है, बैरकपुर आप जानते हैं वेस्ट बंगाल में है और पटना बिहार। इस कार्यक्रम का पूरा भार जो है वो केंद्र सरकार वहन कर रही है और कार्यक्रम में ट्रिपल पी मॉडल का प्रयोग किया जा रहा है।
दोस्तों, अगली योजना है पर्यटन विकास से संबंधित है। दोस्तों, अगली योजना जो है प्रसाद योजना। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि इस योजना को पर्यटन विकास मंत्रालय चला रहा है। अगला है, इस योजना में भी बारह शहर हैं, अमरावती आंध्र प्रदेश, गया बिहार, द्वारका गुजरात, अमृतसर पंजाब, अजमेर राजस्थान, कांचीपुरम तमिलनाडु, वेलंकनी तमिलनाडु, पुरी उड़ीसा, बनारस उत्तर प्रदेश, मथुरा उत्तर प्रदेश, केदारनाथ उत्तराखंड और कामाख्या असम। उत्तर प्रदेश से इसमें दो शहर हैं, बनारस और मथुरा। धार्मिक शहरों का विकास करना और उनको संरक्षित करना इस योजना का मुख्य लक्ष्य है। दोस्तों, अन्य बची योजनाओं में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना हम करते हैं। ये योजना गरीब परिवारों के लिए एक मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया से शुरुआत हुई थी। इस योजना के अंतर्गत गरीब महिलाओं को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन दिया जाएगा। इस योजना का सीधा दो मुख्य उद्देश्य है, भारत में स्वच्छ ईंधन लोगों तक पहुंचे, महिलाओं में सशक्तिकरण हो और उनके महिलाओं के स्वास्थ्य की भी सुरक्षा की जा सके। बीपीएल परिवारों के लिए भारत सरकार पाँच साल में पाँच करोड़ एलपीजी कनेक्शन देगी और इसके लिए सोलह सौ रुपये एक महिला के अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू डाले जाएंगे, जिससे वो इस जो गैस सिलेंडर जो उनको मिलेगा वो कनेक्शन ले सकें। दोस्तों, अगली योजना है सेतु भारतम। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय इस योजना को चला रहा है। 2019 तक सभी राष्ट्रीय राजमार्ग रेलवे क्रॉस से मुक्त हो जाएं, इसके लिए इस योजना को शुरुआत किया गया है। देश के राष्ट्रीय राजमार्ग पर पुलों के निर्माण हो, सुरक्षित एवं सहज यात्रा लोगों को मिले, इसके लिए इस योजना की शुरुआत की। देखिए, ध्यान रखना है, इसमें सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय इस योजना को चला रहा है सेतु भारतम को, और रेलवे क्रॉसिंग से मुक्ति के लिए इस ये योजना है। दोस्तों, दोनों योजनाओं, दो पार्ट ए और पार्ट बी हम लोग ख़त्म कर चुके हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और साथ ही कोई ऐसा जो पोर्शन हो आपका जो आपको लगे कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैंने ऑलमोस्ट सारी योजनाओं को कवर कर लिया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.